बाहुबली साल 2015 में रिलीज़ हुई थी। बाहुबली फ़िल्म ने हिंदी फ़िल्म जगत से लेकर साउथ फ़िल्म जगत तक कई सारे रिकॉर्ड को तोड़ दिया था और फ़िल्म सबसे बड़ी हिट साबित हुई थी, जिसके बाद साल 2017 में बाहुबली टू रिलीज़ हुई थी और इस फ़िल्म ने इतिहास ही बदल डाला था। इसके बाद अब इसके अगले पार्ट को लेकर अपडेट आना शुरू हो गया है। बाहुबली फ़िल्म का डायरेक्शन एस एस राजामौली द्वारा किया गया था। अब एस एस राजामौली अपनी आगामी film S S M B twenty nine को लेकर व्यस्त हैं, लेकिन उनकी मूवी जल्दी पूरा करने के बाद अपनी अगली फ़िल्म बाहुबली थ्री पर काम शुरू कर सकते हैं। इस तरह का रिपोर्ट मीडिया की तरफ़ से सामने आ रहा है। तीसरा पार्ट को लेकर और भी जानकारियाँ सामने आई हैं। आपको बता दें कि बाहुबली थ्री को उत्तराखंड में शूट किया जाएगा। इसके लिए सभी तरह की बातचीत को पूरा कर लिया गया है और बाहुबली थ्री को शूटिंग करने के लिए भी परमिशन मिल चुका है। इसको लेकर जोरों शोरों का काम शुरू हो रहा है। एस एस राजामौली बाहुबली थ्री को लेकर बड़े लेवल पर शूट करने वाले हैं। इस बार फ़िल्म की कहानी काफ़ी ही बेहतरीन होने वाली है, जो लोगों के दिलों पर राज करे और एक अलग जगह बना पाए। बाहुबली का तीसरा पार्ट काफ़ी शानदार वीएफएक्स और एक्शन सीक्वेंस से भरने वाला है, क्योंकि फ़िल्म में खतरनाक लेवल की एक्शन देखने को मिलेगा। इस फ़िल्म में आपको प्रभास मुख्य भूमिका में नज़र आने वाले हैं। इसके अलावा और भी नए सितारे फ़िल्म में नज़र आएँगे। अब की बार आपको बॉलीवुड की तरफ़ से कई एक्टर भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि फ़िल्म की कहानी और भी ज़्यादा एडवांस और इंटरेस्टिंग बना दी गई है, जिसमें आपको दमदार एक्टर की ज़रूरत पड़ने वाली है। दो साल के इंतज़ार के बाद खुलासा हो ही गया था कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा। वैसे इस सवाल को जानने का इंतज़ार दर्शकों ने दो साल तक किया था और जो भी अब तक ये जान चुके थे, उनके आगे अब एक और बड़ा सवाल आ गया था। सवाल यह था कि क्या बाहुबली थ्री भी आएगी, क्या तीसरा पार्ट भी आएगा और आएगा तो कब? दरअसल फ़िल्म में ऐसी कई बातें हैं जो इस ओर इशारा करती हैं कि इस फ्रेंचाइजी का अगला पार्ट भी बन सकता है। फ़िल्म बाहुबली टू को लेकर हुए तमाम इंटरव्यूज़ में खुद डायरेक्टर राजामौली ने कभी सीधे तौर पर इनकार नहीं किया कि बाहुबली थ्री को लेकर कोई प्लानिंग नहीं है। आइए जानते हैं बाहुबली थ्री बनने के कुछ सबूत। फ़िल्म देख चुके हैं तो आप समझ जाएँगे और देखने जा रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा। जब माहिष्मती के सिंहासन पर बैठने के बाद महेंद्र बाहुबली ने वादा किया, मेरा वचन ही है शासन। नंबर दो, इसके अलावा एंड में कास्टिंग आने पर कुछ समय रुके ज़रूर। एक बच्चे की आवाज़ में सवाल उठेगा कि क्या इसके बाद माहिष्मती पर शासन किसने किया? क्या महेंद्र बाहुबली और उनके बच्चों का राज चला? इस पर बाहुबली वाले संन्यासी की आवाज़ में जवाब आता है, शिव की मर्ज़ी मैं क्या जानूं। अब फ़िल्म के हाइप और क्रेज को देखते हुए पूरे चांस हैं कि फ़िल्म मेकर्स इसके अगले हिस्से पर भी दांव लगाना चाहेंगे। फिर भले ही उनको दोबारा दो साल का टाइम बाहुबली को पर्दे पर लाने में लगे।
नंबर तीन, बाहुबली में अंत भल्लाल देव की मौत से हुआ और बिज्जल देव का किरदार जीवित है। हालाँकि वो महेंद्र बाहुबली के राज तिलक में शामिल हुआ, लेकिन बाहुबली और बाहुबली टू देखने के बाद ये समझ में आ गया कि ये शांत होकर बैठने वाला किरदार नहीं है और कटप्पा के किरदार में अभी इतना दम है कि उसे बाहुबली थ्री में भी पिरोया जाए। क्या पता इस फ़िल्म में कटप्पा का पास्ट ही सामने आ जाए। नंबर फोर, बाहुबली में महेंद्र बाहुबली की प्रेमिका के किरदार में दिखी तमन्ना भाटिया यानी अवंतिका की बस झलक भर है। उनके फैंस अगर पलक झपका लेते तो शायद उनकी मौजूदगी देख नहीं पाएँगे। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि बाहुबली के अगले पार्ट में दोनों का मिलन करा दिया जाए। बाहुबली टू में महेंद्र भले ही अपनी माँ देवसेना से मिल गया हो, लेकिन प्रेमिका अवंतिका से उनका मिलन अभी भी अधूरा है, यानी बाहुबली थ्री का पूरा स्कोप है। नंबर चार, बाहुबली का पहला हिस्सा हो या दूसरा, तकनीकी कौशल में फ़िल्म हॉलीवुड के कई बुरे प्रोजेक्ट्स को टक्कर देती है। ऐसे में पूरे चांस हैं कि इसे अगली कड़ियों में बढ़ाया जाए। ठीक वैसे ही जैसे विदेशों में फ़िल्मों के नाम के साथ संख्या जुड़ती जाती है, फास्ट एंड फ्यूरियस 300 जैसी मूवीज़ की तरह। हालाँकि बॉलीवुड में इस तरह का ट्रेंड चलन में और कई फ़िल्मों के नाम फ़ायदा भी बिज़नेस में मिला है। इनके अलावा करण जौहर जैसे मार्केट के समझ रखने वाले फ़िल्म मेकर ज़रूर बाहुबली के सेट हुए नाम को आगे ले जाना चाहेंगे। नंबर पाँच, बाहुबली टू को लेकर हुए तमाम प्रमोशनल इवेंट में राजामौली के सामने सवाल आया कि क्या बाहुबली थ्री बनेगी। इसको लेकर उन्होंने कुछ स्पष्ट नहीं किया। वैसे उन्होंने यह बात कबूली कि पहले बाहुबली को लेकर वेब सीरीज बनाएँगे, इसके बाद आगे की प्लानिंग होगी। आपको बता दें कि बाहुबली टू देखने के बाद समझ आता है कि दूसरे हिस्से में कुछ सीन पहले पार्ट के साथ ही फिल्मा लिए होंगे। ऐसे में माहिष्मती के जैसे सेट दिख रहे हैं, उसे देखकर लगता है कि बाहुबली थ्री की घोषणा के लिए हमें तैयार रहना चाहिए। साउथ के सुपरस्टार अभिनेता प्रभास के बाहुबली द बिगिनिंग और बाहुबली पार्ट टू दोनों ही फ़िल्मों ने बॉक्स ऑफ़िस पर सफलता के झंडे गाड़ दिए थे और इसी फ़िल्म से एक्टर प्रभास को पैन इंडिया स्टार का तमगा भी हासिल हुआ। इस फ़िल्म की कहानी से लेकर इसके भव्य सेट, दमदार किरदार और शानदार सिनेमेटोग्राफी ने दर्शकों के दिलो दिमाग में एक अलग छाप छोड़ी थी। अब जबकि कुछ समय पहले से यह बात सामने आई थी कि अभिनेता प्रभास और निर्देशक राजामौली बाहुबली चैप्टर थ्री के लिए दोबारा हाथ मिला सकते हैं, तब से फैंस को इसका बेसब्री से इंतजार है। तो चलिए जानते हैं बाहुबली चैप्टर थ्री को लेकर कहाँ तक पहुँची तैयारियाँ और क्या है इससे जुड़ी जरूरी अपडेट्स। फ़िल्म बाहुबली पार्ट वन और पार्ट टू दोनों ही ज़बरदस्त हिट रहे थे। ऐसे में इसके तीसरे भाग या फिनाले को लेकर भी दर्शकों की उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं। फ़िल्म बाहुबली को लेकर जानकारी सामने आई थी कि इस पर विचार किया जा रहा है। वही रिपोर्ट के मुताबिक बाहुबली के मेकर्स ने फ़िल्म की तीसरी फ्रेंचाइजी को लेकर कहा था कि बाहुबली में अभी इतना स्कोप है कि इसमें एक और कहानी बुनी जा सकती है।
बाहुबली के दूसरे भाग में जहां अभिनेता प्रभास के अपोजिट देवसेना की भूमिका में जहां एक्ट्रेस अनुष्का शेट्टी नजर आई थी, वही बाहुबली पार्ट वन में तमन्ना भाटिया ने उनके अपोजिट रोल प्ले किया था। अब जबकि तीसरा भाग बनाने के बाद चल रहे थे तो फिल्म की लीड एक्ट्रेस को लेकर भी चर्चाएं तेज हैं। जानकारी के मुताबिक तीसरे भाग में भी तमन्ना भाटिया नजर आ सकती हैं, लेकिन तभी किसी भी तरह से आधिकारिक रूप से इस बात की पुष्टि नहीं हुई है। बाहुबली का हर किरदार लोगों के जहन में बसा हुआ है, चाहे वह कटप्पा हो या शिवगामी देवी या फिर भल्लाल देव। बाहुबली में जितना अहम नायक के रूप में प्रभास को दिखाया गया था, उतना ही दमदार भल्लाल देव का किरदार भी था, जिसे अभिनेता राणा दग्गुबाती ने निभाया था। अब तीसरे भाग में भी दर्शक प्रभास की टक्कर किसी दमदार अभिनेता के साथ देखना चाहते हैं। फिलहाल अभी इसे लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है। जबकि इस बात के बारे में चर्चा है कि कहानी को वही से बुना जाएगा, तो ऐसे में अगर किरदार भी वही होंगे तो फैंस के लिए किसी ट्रीट से कम नहीं होगा। अभिनेता प्रभास की बहुप्रतीक्षित फिल्म आदि पुरुष अगस्त में रिलीज हुई थी। वही वह उसके बाद फिल्म सलार की शूटिंग करने वाले थे। इसके अलावा उनके हाथ में प्रोजेक्ट के भी है, इसलिए फिल्म बाहुबली थ्री को लेकर दर्शकों को अभी लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। फिल्म निर्देशक एस एस राजमौली की चर्चित फिल्म बाहुबली थ्री की तैयारियों के बीच फिल्म को लेकर स्टार कास्ट सिलेक्शन का दौर शुरू हो गया था। इस बहुचर्चित फिल्म में इंदौर के पहलवान अर्थो गुर्जर भी नजर आ सकते थे। दरअसल अर्थो का सिलेक्शन फिल्म के लिए जारी डाटा सर्च के तहत किया गया था, जिनके फिल्म में काम के लेकर बुधवार को हैदराबाद स्थित फिल्म के सेट पर अंतिम मुहर लगी थी। मुहर लगने वाली थी। आर्थो ने अपने सिलेक्शन को लेकर फिल्म के चर्चित डायरेक्टर एस एस राजमौली और उनकी टीम को लेकर आभार जताया था। बाहुबली थ्री के लिए इंदौर के आर्थो का सिलेक्शन। दरअसल बाहुबली थ्री की शूटिंग शुरू होने के अटकलों पर विराम लगाते हुए फिल्म की टीम ने बाहुबली थ्री के लिए स्टार कास्ट का सिलेक्शन शुरू कर दिया था। हाल ही में इस बहुचर्चित फिल्म के लिए देश भर के करीब 600 पहलवानों का डाटा सर्च किया गया था, जिसमें मध्य प्रदेश के आर्थो गुर्जर और श्याम यादव का सिलेक्शन इंदौर से किया गया था। माना जा रहा था कि आर्थो फिल्म में अपनी प्रतिभा और पहलवानी का प्रदर्शन करते नजर आ सकते हैं, जिसे लेकर वे काफ़ी खुश नजर आ रहे थे। इंदौर से हैदराबाद रवाना। आर्थो इंदौर से हैदराबाद के लिए रवाना हो चुके थे। उन्होंने बताया, देश के ख्यातम नाम डायरेक्टर एस एस राजमौली के साथ उन्हें उनके पहलवानी के कारण काम करने का अवसर मिलने जा रहा है, जिसके लिए वे पूरी तरह आश्वासित हैं। उन्होंने कहा, फिल्म में कुछ सीन इस तरह के हैं कि उन्हें इसके लिए सिलेक्ट किया गया है। संभवतः उन्हें फिल्म एक्टर प्रभास के साथ कुश्ती के दो दो हाथ करने का अवसर मिलेगा, क्योंकि उनके फोटो और पहलवानी के प्रोफाइल को देखकर ही उन्हें फिल्म के लिए बुलाया हुआ है। हालाँकि फिल्म में कहानी के मुताबिक उनके सीन को लेकर अंतिम मुहर डायरेक्टर और उनकी टीम से मिलने के बाद ही लगने वाली थी।
आर्थो के मुताबिक उन्हें फ़िल्म में सेट पर फ़िलहाल चार दिन के लिए बुलाया गया था। हालाँकि आगे का शेड्यूल फ़िल्म की शूटिंग टीम से मिलने के बाद होगा। इधर इंदौर में फ़िल्म के लिए आर्थो को बुलावा आने से आर्थो के परिवार में भी खुशी का माहौल था। आर्थो की माँ राधिका देवी बताती थी कि इतनी बड़ी फ़िल्म के लिए उनके बेटे का सिलेक्शन होना बड़ी बात है। वह यही चाहती थी कि बचपन से पहलवानी को लेकर जो जुनून आर्थो के मन में था, वह प्रतिभा और योग्यता के रूप में दुनिया के सामने आए। यही अब होने जा रहा है। राधिका देवी बताती हैं कि आर्थो को बचपन से ही पहलवानी का शौक था और वह अपने दो बेटों में से एक को पहलवान बनाना चाहती थी। इसलिए उन्होंने आर्थो की डाइट में चना, बादाम और पौष्टिक खान पान का ध्यान रखा। आज परिणाम सामने है। उन्होंने बताया, आर्थो ही नहीं बल्कि उनके परिवार में आर्थो के बड़े ताऊजी और छोटे ताऊजी भी पहलवानी करते थे। उनके परिवार में पहलवानी लंबे अरसे से की जा रही है। इसी परंपरा को वह भी निभा रहे हैं। मैं उन कुछ फ़िल्म देखने वालों में से हूँ जो बाहुबली टू को देख ही नहीं पाते। हाँ, मैं अभी भी एस एस राजमौली निर्देशित फ़िल्म का दीवाना हूँ, जो 28 अप्रैल को रिलीज़ हुई थी और फ़िल्म के प्रति मेरा प्यार इस बार मुझे इसके बारे में शोध करने के लिए वापस ले गया था। बाहुबली थ्री प्रभास और अनुष्का शेट्टी अभिनीत फ़िल्म का तीसरा भाग लंबे समय से चर्चा में है, लेकिन इसके निर्माण के बारे में कोई पुष्टि नहीं हुई है। हालाँकि कई बाहुबली प्रेमियों ने पहले ही सोचना शुरू कर दिया है कि बाहुबली थ्री आखिर क्या हो सकता है। बेशक भव्यता, शानदार दृश्य तो होने ही चाहिए, लेकिन फ़िल्म को वह कहानी बतानी चाहिए जो और भी अधिक सम्मोहक और गौरवशाली हो। यहाँ कुछ कथानक विवरण दिए गए हैं, जिन्हें मेरे प्रिय बाहुबली प्रशंसकों ने खोजा है। भल्लाल देव का शासनकाल। यह पता लगाना बुरा विचार नहीं होगा कि भल्लाल देव कैसे शासक थे और उन्होंने माहिष्मती जैसे समृद्ध साम्राज्य का पतन कैसे किया। शिवगामी की हत्या और देवसेना का अपहरण करने के बाद उसने 25 वर्षों तक माहिष्मती पर शासन किया। उन्होंने कुंतला साम्राज्य को कैसे नष्ट किया और माहिष्मती को वहाँ के लोगों के लिए नरक बना दिया। इसका संक्षिप्त विवरण फ़िल्म में पहले ही बताया जा चुका है। हालाँकि इस चरण का संपूर्ण अवलोकन दर्शकों को रुचिकर लगेगा और तीसरे भाग को अधिक वीरतापूर्ण दिखाने में भी मदद करेगा। आप जितना अधिक बुराई को जानेंगे, फ़िल्म में उतना ही अधिक नायक तत्व होगा। अमरेंद्र बाहुबली और अवंतिका, कुल मिलाकर एक नया शासक। बाहुबली थ्री के अंत में यदि आप अभी भी सिनेमाघरों में अपनी सीटियों से चिपके हुए थे तो आपको पता चल जाएगा कि स्क्रीन पर क्रेडिट चल रहा था, जबकि एक कथन चल रहा था। एक बच्चे की आवाज़ यह पूछते हुए सुनाई देती है कि माहिष्मती का अगला शासक कौन होगा, जिस पर एक साधु बाबा जवाब देता है कि केवल भविष्य के पास ही उत्तर है। अब तीसरा भाग पूरी तरह से एक नए शासक के उद्भव पर केंद्रित है, जो न केवल फ्रेंचाइजी को एक नई दिशा देगा बल्कि दर्शकों को भी उत्साहित करेगा। बिजल्ला देव अभी भी जीवित है। यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि भले ही भल्लाल देव अब नहीं रहे, लेकिन पूरी बाहुबली गाथा के पीछे।